हेलो दोस्तों, welcome to mechanical guide. Friends, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं tool engineering की। दोस्त, tool engineering में इससे पहले हमारी एक वीडियो चैनल पर अपलोड हो चुकी है। अगर उस वीडियो को अभी तक आपने नहीं देखा तो आप हमारे चैनल पर जाकर देख लीजिएगा, जो कि वीडियो टॉप 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर थी। लगभग आपका पूरा पेपर इन्हीं टॉप 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से फंसने वाला है। जैसा आपका CNC machine and automation का पूरा paper top 25 important question से आया था, उसी तरह आपका इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग का और mmi का भी टॉप 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से ही पूरा पेपर फंसा था। इसी तरह आपका tool engineering का भी आने वाला है। ठीक है, तो दोस्त वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। यही वो आपके टॉप 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आप लोगों को मैं इसके आंसर बताने वाला हूँ इस वीडियो में। ठीक है, जिन स्टूडेंट की तैयारी बिल्कुल भी नहीं है या फिर लगता है उनकी बैक आ जाएगी उनको, ठीक है, तो वो स्टूडेंट इस वीडियो को क्या करेंगे, पूरा सोर्स लेकर लास्ट तक देख लेंगे, जिससे उनको इसका बेनिफिट निश्चित रूप से मिलेगा। वो बैक से भी बच जाएंगे और अच्छे नंबर से भी पास हो जाएंगे दोस्त। ठीक है, तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले आपको हम लोग जानते हैं दोस्त, इसमें आपका मिलिंग कटर क्या होता है। ठीक है, देखिए मिलिंग कटर आपका किस में आता है, मल्टीपल कटिंग टूल में आता है। ठीक है, मल्टीपल कटिंग एज टूल में आता है। मिलिंग कटर आपका वो होता है, क्या होता है, देखिए मिलिंग कटर एक क्या होता है, घूर्णी टूल होता है, मतलब रोटरी टूल होता है। ठीक है, जिनकी परिधि पर मतलब बराबर की दूरी पर, बराबर की दूरी पर एक आकार वाली अनेक कटिंग एज बनी होती है, मतलब कि एक निश्चित दूरी पर बहुत सारी कटिंग एज बनी होती है, इसलिए इसे हम लोग मल्टीपल कटिंग टूल भी बोलते हैं। ठीक है, कटर के कटिंग करने वाले अवयव को दांत, यानी जो आपका कटर है जिसकी जो इसकी एजें हैं जो कटिंग करती हैं उसे हम लोग क्या बोलते हैं, टीथ बोलते हैं। ठीक है, जो अंतर्विराम के साथ कार्यखंड के संपर्क में आते हैं और कार्यखंड तथा कटर की सापेक्ष गति के फलस्वरूप धातु को काटता है। क्या कहलाता है आपका दोस्त, मिलिंग कटर। ठीक है, अब मिलिंग कटर का पूरा सिद्धांत क्या है, ठीक है, उसको देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर आपको एक मिलिंग कटर का फिगर दिया गया हुआ है। दोस्त एक बात और बता दूं, tool engineering में जितना ज़्यादा आप फिगर पर फोकस कर लेंगे उतने ज़्यादा ही आप अच्छे नंबर लेकर आ जाएंगे, क्योंकि tool engineering अधिकतर दोस्त फिगर ही इंपॉर्टेंट है इसमें। अगर आपको फिगर इसका पता है, अगर आप फिगर बना देते हैं, थ्योरी आपकी थोड़ी कम भी होगी तो चल जाएगा। ठीक है, आपको पूरे में पूरे नंबर मिल जाएंगे। अगर आप थ्योरी नहीं लिखेंगे तो भी चल जाएगा। ठीक है, देखिए ये मिलिंग कटर जो यहाँ पर ये आपको एजेस दिख रहे हैं ये वाले, इसका क्या है, ये टीथ हैं इसके। ठीक है, और इसी तरह आपका यहाँ पर ये देखिए क्या दिया गया, कार्यखंड यानी वर्क पीस है ये, जिसकी ये कटिंग कर रहा है। ठीक है, और इसकी ये क्या है, दिशा दी गई, रोटेटिंग है। ठीक है, और यहाँ पर क्या है, मेज है। तो आपने इसको देख लिया। अब बात करते हैं हम लोग क्लासिफिकेशन ऑफ मिलिंग कटर की। ठीक है, तो classification of milling cutter, cutter की बनावट के आधार पर ठोस कटर होता है आपका, टिप्स कठोर कटर होता है। ठीक है, निविष्ट कटर दांत कटर होता है, ठीक है। तो ये आपके कट कटर दे रखे हैं। इसी तरह आपका सेकंड दे रखा है घुमाव गति की दिशा के आधार पर, तो कौन सा होता है आपका राइट हैंड कटर होता है और एक लेफ्ट हैंड कटर होता है। देखिए दक्षिण हस्त कटर जब स्पिंडल के सिरों की तरफ से देखा जाता है तो यह दक्षिणावर्त दिशा में घूमते हुए क्रिया करते हैं। वामाहस्त कटर क्रिया के अंतर्गत इसी प्रकार देखने पर ये वामावर्त दिशा में घूमते हुए क्रिया करते हैं। तो ये आपके राइट हैंड कटर और लेफ्ट हैंड कटर हो गए। अब इसी तरह नेक्स्ट आपका दिया गया है कटर दांतों की रिलीफ जो आपके विमोचन के आधार पर। दोस्त मैं आपको tool engineering में वो टॉप फाइव क्वेश्चन भी बताऊंगा जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में आने वाले होंगे हंड्रेड परसेंट, ठीक है। तो अगर आपको उसका वीडियो चाहिए तो आप हमें कमेंट करके कमेंट बॉक्स पर बता सकते हैं, ठीक है। तो अब बात करते हैं नेक्स्ट आपका जो दिया गया है Machine पर कटर को बांधने की विधि के आधार पर। देखिए आपका आर्मर टाइप कटर होता है, एक सैंक टाइप कटर होता है और एक फेसिंग टाइप कटर होता है। तो ये आपके कुछ कटर थे। अब यहाँ पर वन बाय वन इनके बारे में बताया गया। देखिए आपका सैंक प्रकार का जो कटर होता है वो किस तरह से होता है, ठीक है। इनको टेपरिश सैंक के सहारे Machine के स्पिंडल पर सीधे पकड़ा जाता है और आपका ये फेसिंग कटर होता है। तो ये आपके कटर है, क्लासिफिकेशन ऑफ मिलिंग कटर दे रखा है, ठीक है। कट कटर दांत की कुंडलियों की दिशा के आधार पर देखिए कौन कौन से होते हैं। सीधे दांत वाला कटर होता है, ठीक है, दाएं हस्त कुंडली दांत कटर होता है, बाएं हस्त कुंडली दांत कटर होता है और ये प्रत्यावर्ती कटर होता है। इसी तरह आपका ये दे रखा है। अब बात करते हैं हम लोग यहाँ पर elements of plane milling cutter जो आपका होता है। तो जो आपका मिलिंग कटर है उसके एलिमेंट्स क्या क्या होते हैं, तो एक बार इसको देख लीजिएगा आप लोग। बॉडी, ठीक है, आउटसाइड डायमीटर, इनसाइड डायमीटर जो होता है, ठीक है, रूट डायमीटर हो गया, विड्थ ऑफ कटर हो गई, चिप्स हो गया, लैंड्स हो गई, फेस ऑफ द लेथ हो गया, कटिंग एजेस हो गई, रूट का रेडियस हो गया, ठीक है। तो ये क्या है, एलिमेंट्स ऑफ इसके दे रखे हैं। तो इनके बारे में यहाँ पर दे रखा है। तो वन बाय वन करके आप लोग इसको क्या कर सकते हैं दोस्त, पूरा डिटेल में पढ़ सकते हैं। अब एक क्वेश्चन तो दोस्त आपकी बनता है tool engineering में पाँच नंबर पर। देखिए आपके tool engineering में दोस्त तीन चैप्टर ही तो दिए गए हैं। अब मान लीजिए तीन चैप्टर में आपका पूरा पचहत्तर नंबर का पेपर बनाना है एग्जामिनर को, ठीक है। तो आप उसी हिसाब से एवरेज लगा लीजिए दोस्त। पचहत्तर नंबर पे मैंने इस हिसाब से बोल दिया है क्योंकि उसमें जो आपके अथवा के क्वेश्चन आते हैं मैंने उनको भी लेकर रखा है, ठीक है। वैसे तो एग्जाम आपका पचास नंबर का ही होगा, लेकिन जब आपके अथवा में जो क्वेश्चन आते हैं वो पचहत्तर नंबर को मिलाकर हो जाते हैं टोटल, ठीक है। तो तीन चैप्टर से केवल उसको पचहत्तर नंबर का पेपर बनाना है, तो आप समझ लीजिए कितना ज़्यादा सिंपल होने वाला है आपका ये पेपर। बस जो स्टूडेंट वीडियो को पूरा देख लेंगे उनको इसका बेनिफिट मिलेगा, ठीक है दोस्त। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। इसकी पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम से जुड़िएगा, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं नेक्स्ट आपका दिया प्रिंसिपल ऑफ लोकेशन।
डिजाइन में लोकेशन एक महत्वपूर्ण पक्ष है। कहने का मतलब डिजाइन में जो आपका लोकेशन है एक महत्वपूर्ण पक्ष है। डिजाइन किसकी हम यहाँ पर कर रहे हैं, जिग और फिक्चर की करेंगे। जिग और फिक्चर के डिजाइन में सही सही अविस्थापन व्यवस्था बनाने के लिए कुछ सिद्धांतों को फॉलो करना अनिवार्य हो जाता है, ठीक है। जैसे कि किसी स्थान में किसी वस्तु की स्थिति तीन परस्पर लंब अक्षों द्वारा व्यक्त की जाती है। कहने का मतलब जो आपकी किसी भी स्थान पर हो, किसी भी वस्तु की जो स्थिति है वो तीन परस्पर लंब अक्षों द्वारा व्यक्त की जाती है। वो कौन कौन सी होती है, एक आपकी ओ एक्स अक्ष हो गई, एक आपकी ओ वाई तथा एक आपकी ओ जेड से प्रदर्शित है। वस्तु को इन तीन अक्षों पर सरल रेखीय गति दी जा सकती है, ठीक है। कहने का मतलब तीनों अक्षों पर क्या है, सरल सरल रेखीय गति दी जा सकती है और इसके अतिरिक्त वस्तु को इन्हीं तीनों अक्षों पर कौन सी रोटरी गति भी दी जा सकती है। तो कुल मिलाकर इनकी कौन सी गति, कितनी गतियां दोस्त हो जाएंगी। इस प्रकार वस्तु की छह स्वतंत्र संख्याओं यानी सिक्स डिग्रीज ऑफ फ्रीडम होती हैं, तीन सरल रेखी और तीन आपकी घूर्णी। जिग तथा फिक्चर में कार्यखंड के सही अविस्थापन के लिए छह स्वतंत्रता पर रोका जा सकता है, ठीक है। इस व्यवस्था में कई साधन हैं। तो ये आपका क्या था, प्रिंसिपल ऑफ लोकेशन। वस्तुओं की आकृति पर आधारित उनकी सतहों के किनारों तथा कोणों के कुछ प्राकृतिक पारस्परिक संबंध हैं। संबंध क्या होते हैं, एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर देखिए दिया गया है। एग्जाम्पल के लिए आयताकार तथा वर्गाकार सतहों के दो पारस्परिक तलों के बीच नब्बे अंश का कोण होता है, जबकि त्रिभुजाकार सतहों के दो असन्य भुजाओं के मध्य कोण नब्बे अंश से कम होता है, ठीक है। तो एग्जाम्पल भी आपको दोस्त समझ में आ गया होगा। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपका ये लोकेशन वाले चैप्टर से एक क्वेश्चन दोस्त और बनता है, वो क्या है, थ्री टू वन का सिद्धांत क्या है। ये सब आप फिफ्थ सेमेस्टर में प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी में दोस्त पढ़ भी चुके होंगे, ठीक है। थ्री टू वन का प्रिंसिपल क्या है ये पूछता है, तो इसको भी एक बार हम लोग देख लेते हैं। इसमें भी उसी तरह आपकी छह गतियाँ होती हैं, सिक्स फ्रीडम होती हैं। किसी वस्तु के पूर्ण अविस्थापन के लिए वस्तु को आधार तल से तीन बिंदुओं यानी ऊर्ध्वाधर तल में सेकंड दूसरे बिंदु तथा प्रथम दो तलों के लंबवत तीसरे तल में बिंदु पर पकड़ कर रखते हैं। यह महत्वपूर्ण है कि तीनों तल परस्पर लंबवत होते हैं। कहने का मतलब ये आपका इंपॉर्टेंस है, जो तीनों तल हैं वो क्या होते हैं, एक दूसरे के लंबवत होते हैं तथा सभी बिंदु एक दूसरे से यथासंभव दूरी पर रखे जाते हैं, ठीक है। जिसमें एक वस्तु को तीन परस्पर लंबवत तलों पर, यानी कौन सी जो आपकी परस्पर लंबवत तल है, O X comma O Y comma O Z, आप इसमें कुछ भी ले सकते हैं, या नहीं कि जरूरी आप यही लेंगे, ठीक है।
दिशाओं में रखा गया है। इस वस्तु को छः पिन एक से छः द्वारा पूर्ण अवस्थापित किया जाना है। वस्तु की दिशा एक दिशा में दो सरल रेखीय गति प्लस तथा माइनस दिशा में, ठीक है, तथा दो घूर्णीय गति आपकी होती है। आपकी दो सरल गति होती है, दो घूर्णी गति होती है, यानी क्लॉकवाइज, एक प्लस क्लॉकवाइज और एक एंटी क्लॉकवाइज दिशा में, अर्थात चार गतियां कर सकती हैं। इस प्रकार तीनों दिशाओं में वस्तुओं की कुल कितनी गतियां संभव है आपकी? बारह गतियां संभव हो जाती हैं। तो ये समझ लीजिए लोकेशन, प्रिंसिपल ऑफ लोकेशन और थ्री टू वन का सिद्धांत क्या है, ये दोनों आपके पाँच पाँच नंबर में क्वेश्चन दोस्त पूछे जाने वाले हैं, तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं ये, ठीक है। अगर दोस्त आपको tool engineering का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर पर वीडियो चाहिए तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, हम उसको भी आपको प्रोवाइड करा देंगे, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पर आपका जो स्लाइडिंग क्लैंप होता है, देखिए वो क्या होता है उसकी बात कर लेते हैं। जिग या फिक्चर के डिज़ाइन में जब क्लैंप को केवल आगे पीछे सरका कर प्रयोग किया जाना हो तब सरक क्लैंप का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि नाम से ही दोस्त समझ में आ रहा है स्लाइडिंग क्लैंप मतलब खिसकाने वाला। जिग और पिक्चर की एक ऐसी डिजाइन जिसमें क्लैंप को केवल आगे पीछे यानी सरका कर ही प्रयोग किया जाना हो, आपका स्लाइडिंग क्लैंप कहलाता है, ठीक है। इसके लिए जिग की बॉडी में एक खांचा बना दिया जाता है जिससे क्लैंप को एड्स के आगे पीछे सरकाया जा सकता है। क्लैंप का अगला सिरा कार्यखंड की सतह को जकड़ता है जबकि पिछला सिरा खांचे में समा जाता है, ठीक है। तो ये आपका क्या था दोस्त, स्लाइडिंग क्लैंप था। इसी तरह हम लोग बात करते हैं दोस्त आपका जो घूर्णी क्लैंप होता है यानी रोटेटरी क्लैंप होगा वो क्या होता है। देखिए यह व्यवस्था में एक घूर्णी क्लैंप, स्टड तथा ढिबरी का प्रयोग किया जाता है। कार्यखंड को बांधने या खोलने के लिए क्लैंप को उसकी अक्ष पर अधिकतम नब्बे अंश तक घुमाया जा सकता है। इसके लिए क्लैंप में एक खांचा बना दिया जाता है तथा स्टड में एक पिन लगा दिया जाता है। तो क्या कहलाता है आपका घूर्णी क्लैंप दोस्त से कहलाता है। इसी तरह आपके यहाँ पर दिए गए लोकेटिंग आपके डिवाइस कौन कौन से होते हैं उनको देख लीजिएगा, पूछे जा सकते हैं आपके लोकेटिंग डिवाइस। और जो आपका वी ब्लॉक है, ठीक है, ये कई बार पाँच नंबर में क्वेश्चन आपका दोस्त बन चुका है। ये आपके वही टॉप ट्वेंटी फाइव इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का मैं आंसर आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ जो मैंने वीडियो पर बता रखे हैं। ये युक्तियाँ या साधन जो छह स्वतंत्रताएं गतियाँ यानी फ्रीडम ऑफ मूवमेंट्स में से कुछ पर अथवा सभी पर अवरोध लगाने हेतु प्रयोग की जाती हैं, क्या कहलाता है आपका लोकेटिंग युक्तियाँ कहलाती हैं। आपका यहाँ पर दिया गया है वी ब्लॉक द्वारा बेलन का अविस्थापन, एक बेलन की दो घुमाव गतियों तथा दो अनुदैर्ध्य गतियां पर एक वी ब्लॉक के प्रयोग से अवरोध लगाया जा सकता है। चित्र के अनुसार यहाँ पर दोस्त चित्र भी डायग्राम, मैंने कहा आपसे डायग्राम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, तो डायग्राम इन सबके आप लोग देख लीजिएगा। ओ एक्स तथा ओ जेड अक्षों पर अनुदैर्ध्य अनुरोध तथा घुमाव अवरोध है। इस साधन की शेष दो गतियां अर्थात ओ एक्स पर घुमाव गति तथा अनुदैर्ध्य गति स्वतंत्र है और जिन पर उपयुक्त साधन एग्जाम्पल के लिए यू क्लैंप आदि से अंकुश लगाया जा सकता है। ठीक है, जो आपका यू क्लैंप होता है उनसे भी इसमें अंकुश लगाया जा सकता है। अब दोस्त आपका जो नेक्स्ट चैप्टर है क्या है, जिग तथा फिक्चर। अगर हम इसकी बात करें तो आपका जो जिग फिक्चर दे रखा है उसको भी देख लेते हैं एक बार। जिग फिक्चर से आपके पंद्रह नंबर का क्वेश्चंस आने वाले हैं दोस्त, तीन से चार क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट बनेंगे और ये आप लोग पहले भी पढ़ चुके हैं jig and fixture fifth semester में प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी में। तो जान लेते हैं आपका जिग और फिक्चर क्या होता है। जिग तथा फिक्चर वह युक्तियां हैं जिनकी सहायता से परिश्रम तथा समय की बचत करने करके समरूप वस्तुओं की उत्पादन दर को बढ़ाया जाता है। जिग और फिक्चर आपके वो युक्तियां हैं, वो डिवाइसेस हैं जिनकी सहायता से हम लोग क्या कर सकते हैं दोस्त, समय की बचत कर सकते हैं और वस्तुओं की जो उत्पादन दर है, ठीक है, उसको भी बढ़ा सकते हैं। अब हम लोग वन बाय वन करके जान लेंगे जिग आपका क्या होता है, फिक्चर क्या हो सकता है, फिर इनके हम लोग क्लासिफिकेशन जानेंगे और जिग और फिक्चर में डिफरेंस क्या होता है उसकी भी बात करेंगे। ठीक है, तो देखिए जिग ये ऐसी युक्तियां हैं जो कार्यखंड को होल्ड तथा लोकेट करने के साथ साथ एक अधिक कटिंग टूल को गाइड व कंट्रोल करती हैं। कहने का मतलब आपकी दोस्तों जो जिग होता है ये आपका जो क्या करता है वर्क, जो आपका कार्यखंड होता है, वर्क पीस होता है, उसे होल्ड यानी पकड़ता तो है ही और लोकेट भी करता है साथ साथ, और जो आपका कटिंग टूल होता है उसे भी गाइड करने का काम करता है। जो कि आपका दोस्त जो फिक्चर है वो क्या करता है, वो केवल कार्यखंड को होल्ड करता है, टूल को क्या करता है वो गाइड नहीं करता है, लेकिन क्या करता है लोकेट करता है। तो यही डिफरेंस है आपका जिग और फिक्चर में। अब बात करते हैं हमें जिग और फिक्चर की आवश्यकता दोस्त क्यों पड़ी। ठीक है, विभिन्न प्रकार व आकार के कार्यखंडों पर मशीनन संक्रिया को करने के लिए कार्यखंड को पकड़ना तथा सपोर्ट प्रदान करने के लिए हमें जिग और फिक्चर का यूज करना पड़ता है। ठीक है, वर्क प्राइस को सही स्थिति में पकड़ने के लिए तथा कर्तन टूल अथवा कटिंग टूल को गाइड करने के लिए जिससे सभी उत्पाद एक समान बन सकें। ठीक है, इनका प्रयोग से क्या होता है, इनके प्रयोग से मार्किंग, मेजरमेंट तथा कार्यखंड को सेट करने की विधि नहीं करनी पड़ती। कहने का मतलब जिग और फिक्चर का यूज़ करने से हमें क्या करना पड़ता है, मार्किंग नहीं करनी पड़ती और मेजरमेंट की भी आवश्यकता नहीं होती है, क्योंकि ये टूल को भी गाइड करता है।
इसलिए हमें जिग और फिक्चर की आवश्यकता पड़ी, ठीक है। तो यही आपका था, मशीन की एक्यूरेसी बढ़ जाती है, टूल को गाइड करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। क्या होती है, मशीन की जो एक्यूरेसी है वो भी दोस्त बढ़ जाती है और टूल को गाइड करने की आवश्यकता नहीं पड़ती। अब बात करते हैं यहाँ पर आपका drilling jig and its type. अब आपके बात करते हैं जो ड्रिलिंग जिग है ये क्या होता है, उसके टाइप्स भी यहाँ पे दे रखे हैं। इसी तरह आपके जिग के टाइप दे रखे हैं और इसी तरह आपसे फिक्चर के भी टाइप पूछेंगे। हो सकता है दोस्त आपका क्वेश्चन एक इस तरह बन जाए, जिग क्या है और जिग के प्रकारों को बताइए, किन्हीं उनमें से किन्हीं एक या दो के बारे में बताइए। इसी तरह आपका फिक्चर का भी दोस्त क्वेश्चन बनेगा, आपका फिक्चर क्या होता है, फिक्चर के इसका वर्गीकरण कीजिए और किसी एक या दो फिक्चर के बारे में आपको बताना होगा। तो बात करते हैं, देखिए यहाँ पर ड्रिलिंग जिग आपका क्या होता है एक बार देख लेते हैं। ड्रिलिंग जिग एक वर्क होल्डिंग युक्ति है, यानी कहने का मतलब ड्रिलिंग जिग क्या है आपका वर्क होल्डिंग युक्ति है, जिसका उपयोग कार्यखंड में छेद करने के लिए किया, जो आपका वर्क पीस है उसमें छेद करने के लिए किया जाता है। इसमें बरम, यानी बरम से मतलब ड्रिल है, ड्रिल है यहाँ पर, या रिमर आदि टूल को अविस्थापित तथा गाइड करने के लिए कठोरीकृत ड्रिल बुश या जिग बुशों का प्रयोग किया जाता है, इनको गाइड करने के लिए, ठीक है। इन बुशों में ही ड्रिल को गुजार कर कार्यखंड में छिद्रण की जो क्रियाएं हैं वो की जाती हैं। इस प्रकार ठीक स्थिति में तथा यथार्थ छिद्र प्राप्त होते हैं। जिग पर इन बुशों को बुश प्लेट में लगाया जाता है। जिस कार्यखंड में छेद किया जाना हो उसे या तो ड्रिलिंग जिग के अंदर रखकर क्लैंप कर देते हैं या फिर जिग की बॉडी को इस प्रकार बनी होती है कि कार्यखंड प्रत्येक बार उसी स्थिति निश्चित रूप में अवस्थापित होता है, ठीक है। कि क्या था आपका ड्रिलिंग जिग था। अब बात करते हैं ड्रिलिंग जिग आपके जिग होते हैं, इनके प्रकार देखिए। तो आपका जो होता है कौन सा होता है, टेम्पलेट जिग होता है, प्लेन जिग होता है, चैनल जिग होता है, लीफ जिग होता है, रिंग जिग होता है, व्यास जिग होता है, ठीक है, सैंडविच जिग होता है, इंडक्शन जिग होता है और कोण जिग होता है और बॉक्स जिग भी होता है। तो ये आपके दोस्त जिग का वर्गीकरण यहाँ पर किया गया है। तो हो सकता है इसमें आपसे बोल दे किन्हीं एक या दो जिग के बारे में। मुझे जो लगता है आपसे टेम्पलेट जिग, चैनल जिग और ये जो लीफ जिग दे रखा है और इंडक्शन जिग है, इन्हीं के बारे में पूछेगा। यही तीन चार आप पढ़ लीजिएगा, बस इन्हीं के बारे में आपसे पूछ लेगा, या फिर बोल देगा किसी एक के बारे में बता दीजिए, ठीक है। इसी तरह आपका दे रखा है डिफरेंट टाइप ऑफ फिक्चर। अब फिक्चर के प्रकार भी दे रखे हैं, तो कौन कौन से होते हैं देखिए। फिक्चर सिंपल फिक्चर आपका होता है, मिलिंग फिक्चर होता है, वेल्डिंग फिक्चर होता है, टर्निंग फिक्चर होता है, broaching fixture, assembly fixture, inspection fixture, angle plate, ठीक है, और प्रोफाइल फिक्चर, मल्टीप्लिकेशन फिक्चर। तो ये आपके क्या है, फिक्चर के प्रकार दे रखे हैं। इतना आपको दोस्त समझ में आ गया होगा। अब हम लोग जो आपके जिग दे रखे थे इनके बारे में वन बाय वन करके जान लेते हैं। देखिए आपका टेम्पलेट जिग क्या होता है, ये अत्यंत सरल जिग होता है। क्या होता है, बहुत ही सरल जिग होता है, सिंपल तरह जिग होता है एक तरह से।
जिसे कार्यखंड पर रखकर और हाथ से पकड़कर कम व्यास के छिद्र किए जा सकते हैं। टेम्पलेट जिग का उपयोग सामान्यतः फ्लैंज आदि पर किया जा सकता है, जिससे बोल्ट अथवा स्टड लग लगाने होते हैं। तो ये आपका क्या कहलाता है दोस्त, टेम्पलेट जिग कहलाता है। यहाँ पर टेम्पलेट जिग का डायग्राम भी दे रखा है, तो डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट। अगर इस पीडीएफ में आपको डायग्राम दोस्त नहीं दिखाए जाते, नहीं मिलते, तो आप बुक्स या फिर गूगल से सर्च करके डायग्राम को देख लीजिएगा और बनाने की प्रैक्टिस कर लीजिएगा, क्योंकि डायग्राम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब हम लोग दोस्त बात करते हैं जो आपका चैनल जिग होता है वो क्या होता है, उसको एक बार भी देख लेते हैं। देखिए ये जिग चैनल के आकार की होती है। कहने का मतलब ये जिग जो है आपकी चैनल के आकार का ही होती है। जिस, जिस कार्यखंड में छिद्र करने होते हैं उसे जिग के पेंचों की सहायता से पकड़ लिया जाता है। जो भी आपका वर्क पीस है अगर जिसमें हमें छेद करने हैं उसे क्या करते हैं हम लोग, जिग के पेंचों की सहायता से पकड़ लेते हैं। जिग का प्रयोग सामान्यतः समित आकृति के कार्यखंडों के लिए किया जाता है। ये इस प्रकार डिजाइन की जाती है कि मशीन अवयव की एक से अधिक सतहों पर कार्यखंडों की स्थिति को बिना बदले हुए मशीनन क्रिया की जा सकती है। ये थोड़ा महंगी होती है परंतु बहुत बहुत अधिक मशीनन समय तथा पदार्थ हस्तांतरण समय बचाती है, ठीक है, तथा तीन सतहों पर मशीनन कार्य करने की क्षमता रखती है। दोस्त ये था आपका चैनल जिग। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चैनल जिग का एक छोटा सा डायग्राम हमने बना रखा है जिससे आपको इसका बेनिफिट मिल सके। अब बात करते हैं हम लोग यहाँ पर जो आपका लीफ लीफ जिग जो दे रखा है उसकी बात करें। देखिए ये क्या होता है, ये जिग एक छोटी जिग होती है, ठीक है। क्या होती है, एक छोटी जिग होती है जिसमें एक कब्जेदार पत्ती पर टूल को गाइड करने के लिए बुश लगे होते हैं। जिग में कार्यखंड को पकड़ने के लिए आवश्यक दाब कब्जेदार पत्ती या अंगुंग पेच द्वारा लगाया जाता है। कब्जेदार के को जिग बॉडी पर लगाने के लिए उसे एक सिरे पर पिन लगाकर कब्जेदार बनाया जाता है, ठीक है। एक आई बोल्ट पिन के सहारे जिग बॉडी में लगा होता है। जो आपका क्या होता है, जिग होता है, एक आई बोल्ट के सहारे पिन बॉडी पर लगा होता है। उसके चूड़ीदार चूड़ीदार भाग पर नट लगाकर इसे कब्जेदार पत्ती से कस दिया जाता है। तो ये आपका क्या कहलाता है दोस्त, लीफ जिग कहलाता है। अब यहाँ पर अब बात कर रहे हैं दोस्त हम लोग बॉक्स जिग क्या होता है। यह जिग सामान्यतः एक बॉक्स के आकार का आकार की अथवा अंग के चारों तरफ एक फ्रेमवर्क के रूप में बनाया जाता है। देखिए नाम से ही पता चल रहा है बॉक्स जिग, तो बॉक्स के आकार का ही बनाया जाता है। इसका प्रयोग सामान्यतः किसी प्रकार के कार्यखंड में दो या अधिक साइड से छिद्र बनाने के लिए किया जाता है। इसका जो यूज़ है, जो आपका वर्क पीस है, उसमें एक दो साइड से या अधिक साइड से छिद्र बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है। जिग को घुमाओ कर उसकी प्रत्येक साइड ड्रिल स्पिंडल के नीचे लाई जा सकती है, क्योंकि जिग को वांछित स्थितियों में घुमाया यानी घुमाया किया जाता है, अतः उसे टेम्पलेट जिग के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो आपको इतना समझ में आ गया। अब बात करें दोस्त आपका फिक्चर क्या होता है। मेन यूज़ आपको पता है फिक्चर का क्या किया जाता है। फिक्चर को हम लोग जो आपका वर्कपीस होता है उसको पकड़ने के लिए करते हैं और लोकेट करने के लिए करते हैं। तो हम लोग बात करते हैं कुछ फिक्चर्स को यहाँ पर जान लेंगे। जैसे आपका टर्निंग फिक्चर है, तो देखिए टर्निंग फिक्चर किस लिए यूज़ होता है। ये फिक्चर विभिन्न प्रकार के जो आपके वर्कपीस होते हैं उसको पकड़ने के, पकड़ने वाली युक्तियाँ होती हैं। ठीक है, एग्जाम्पल के लिए तीन जबड़ा चक, यानी कि जो आपका लेथ मशीन का थ्रीजा चक होता है, फोरजा चक होता है और फेस प्लेट होती है। ठीक है, कॉलेट हो गई, मैंड्रिल हो गई आदि, ये सभी मानक युक्तियाँ हैं जिनकी सहायता से अधिकतर कार्यखंड को पकड़ा जाता है। परंतु कभी-कभी जटिल आकृतियाँ वाली विभिन्न फोर्जिंग तथा ढलाइयों को खरादने, यानी जो आपकी लेथ मशीन के लिए है, मानक युक्तियों का प्रयोग करना भी पर्याप्त नहीं होता है। ऐसी स्थिति में कार्यखंड को सरलतापूर्वक पकड़ने तथा बदलने के लिए हम लोग टर्निंग फिक्चर की आवश्यकता पड़ती है। ठीक है दोस्त, इतना आपको समझ में आ गया होगा। जिग वाले चैप्टर से केवल आपका पंद्रह नंबर का लगभग पूछे जाने वाला है, पंद्रह से बीस नंबर का, तो इतना ध्यान रखिएगा, जिग चैप्टर को अच्छे से पढ़िएगा, जिग और फिक्चर को। अब यहाँ पर दिया गया है जो आपके टर्निंग फिक्चर है, इसके डिजाइन संबंधी प्रमुख बिंदु, तो इसको आप लोग पढ़ सकते हैं। अब बात करते हैं देखिए जो आपका मिलिंग फिक्चर होता है, इसका यूज़ किस लिए होता है। मिलिंग फिक्चर का कार्य मिलिंग मशीन पर कार्यखंड को पकड़ने तथा अवस्थापित करने का है। क्या है? मिलिंग फिक्चर का कार्य मिलिंग मशीन में कार्यखंड को पकड़ने अथवा अवस्थापित करने का है। एक सरल प्रकार की मिलिंग फिक्चर को प्रदर्शित किया गया है। यह फिक्चर एक ही आकार एवं सज्जा के दो कार्यखंडों को एक साथ पकड़ने के लिए प्रयोगित किया जाता है। फिक्चर को ऊर्ध्व मिलिंग मशीन की मेज पर कसकर फेस मिल काट कर मशीनन किया जा, की जाती है। ठीक है, देखा कहलाता है आपका मिलिंग फिक्चर कहलाता है। अब हम लोग यहाँ पर दोस्त बात करने वाले जो आपका वेल्डिंग फिक्चर है वो क्या होता है उसको भी एक बार देख लेते हैं। देखिए वेल्डिंग, वेल्डिंग क्रिया को अर्ध स्वचालित अथवा पूर्ण स्वचालित बनाने के लिए तथा वेल्डिंग कार्य की दक्षता, क्षमता तथा एक्यूरेसी में क्या करने के लिए, वृद्धि को करने के लिए हम लोग वेल्डिंग फिक्चरों का यूज़ करते हैं। जो आपका वेल्डिंग फिक्चर है इसका यूज़ हम लोग इसे पूर्ण स्वचालित व अर्ध स्वचालित बनाने के लिए वेल्डिंग जो इसकी जो दक्षता एफिशिएंसी हो गई, ठीक है, इसकी जो एक्यूरेसी में वृद्धि करने के लिए हम लोग वेल्डिंग फिक्चर का यूज़ करते हैं। और इसके वेल्डिंग फिक्चर के जो लाभ हैं वो भी निम्न हैं। वेल्डिंग से पूर्ण कार्यखंडों कार्यखंडों को सही स्थिति में रखा जा सकता है तथा वेल्डिंग के दौरान भी इन्हें सही स्थिति में बनाए रखा जा सकता है। वेल्डिंग की सुविधाजनक तथा सुरक्षित स्थिति प्राप्त होती है वेल्डिंग फिक्चर का यूज़ करने से। दोस्त, इतना आपको समझ में आ गया होगा। I hope वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अब बात करते हैं, देखिए mechanical properties and uses of different type different type of tool materials. ठीक है, तो देखिए प्लेन कार्बन स्टील आपकी क्या होती है, आपने ये सब पहले से पढ़ रखा है, फिर मैं एक बार आपको बता देता हूँ क्योंकि मटेरियल्स के बारे में आपसे पूछेगा, आपका मटेरियल का भी चैप्टर इससे अटैच्ड है। प्लेन कार्बन स्टील में कार्बन की मात्रा जीरो पॉइंट आठ से लेकर वन पॉइंट फाइव परसेंट तक होती है। कार्बन इस्पात का प्रमुख लक्षण यह है कि इन टूलों को टूलों में ऊष्मा एवं घिसान प्रतिरोध प्रतिरोध अपेक्षा कृत कम होता है। इन टूलों में हॉट हार्डनेस कम होती है तथा यह टूल 200 डिग्री से 250 डिग्री सेल्सियस तापमानों पर अपनी कठोरता क्या करते हैं, खो देते हैं। ये टूल केवल निम्न कर्तन चालों लगभग जो आपके 12 मीटर प्रति मिनट पर ही उपयोग किए जाते हैं। तो यहाँ पर आपकी प्रतिशत मात्रा दे रखा है, कार्बन की जो प्रतिशत मात्रा है वो जीरो पॉइंट एट से लेकर दे रखा है और यहाँ पर आपकी सिलिकॉन की दे रखा है, इसी तरह आपकी मैंगनीज की दे रखा है। और इसका यूज़ कहाँ किया जाता है, प्लेन कार्बन स्टील जो है आपका, इसका यूज़ किन किन उस पर किया जाता है, देखिए जो आपकी लकड़ी हो गई, पीतल हो गया तथा एल्युमिनियम आदि पर किया जाता है। अब इसी तरह आपका दे रखा है मीडियम एलॉय स्टील, देखिए ये क्या होती है, इसको देख लेते हैं। टूल की कठोरता को बढ़ाने के लिए इस्पात, जो आपकी टूल है इसकी कठोरता को बढ़ाने के लिए इस्पात में साधारण कार्बन, साधारण, साधारण कार्बन से उसमें भंगुरता बढ़ जाती है, परंतु यदि उसमें क्रोमियम और मलेडियम की थोड़ी सी मात्रा अगर मिला दी जाए तो टूल क्या होता है, टूल स्ट्रेस की कठोरता में पर्याप्त वृद्धि हो जाती है। ठीक है, घिसन प्रतिरोधकता को बढ़ाने के लिए इसमें कभी-कभी चार परसेंट टंगस्टन को भी क्या करता है, मिलाया जाता है। ठीक है, परंतु ये इस्पात 250 डिग्री सेंटीग्रेड से 300 डिग्री सेंटीग्रेड पर तापमानों पर अपनी हॉट हार्डनेस खो देते हैं। जो इसका टेम्परेचर है वो 250 डिग्री से 300 डिग्री, साढ़े तीन सौ डिग्री तक में अपनी हॉट हार्डनेस खो देते हैं। इसी तरह आपका हाई स्पीड स्टील दे रखा है, तो इसको भी एक बार देख लीजिएगा। और इसके बाद हाई स्पीड स्टील अठारह चार एक ये सब दे रखे हैं, तो इनको एक बार आप लोग पढ़ लीजिएगा। ठीक है, अब बात करते हैं नेक्स्ट आपका जो दिया गया है इनके बारे में दे रखा है, इनको आप लोग पढ़ लीजिएगा। देखिए अठारह चार एक उच्च हाई गत हाई स्पीड स्टील का मतलब क्या है, देखिए यहाँ पर दे रखा है इस इस्पात में अठारह परसेंट आपका टंगस्टन है, चार परसेंट आपका क्या क्रोमियम है और एक परसेंट आपका क्या है वेनेडियम होता है। उच्च गति इस्पात में टंगस्टन मिलाने से इसी क्या होती है हार्ड हार्डनेस तथा जो इसकी होती है स्टेबिलिटी बढ़ जाती है। यह इस्पात उत्तम प्रकार के टूल इस्पातों में से एक होता है, ठीक है। इसे अधिक प्रभावशाली बनाने के लिए वैनेडियम की प्रतिशत मात्रा को कुछ वृद्धि कर दी जाती है। इसी तरह आपका ये भी दे रखा है और पाँच नंबर पर यह भी आपके दोस्त पूछे जाते हैं। अब बात करते हैं जो आपका देखिए मटेरियल है, इसमें सीमेंटेड कार्बाइड क्या होता है, ठीक है, इसी तरह आपका सिरेमिक्स क्या होता है और डायमंड क्या होता है, ये मटेरियल्स आपसे पूछे जाएंगे। तो देख लीजिए एक बार इनके बारे में। सिरेमिक्स आपका क्या होता है, सिरेमिक्स अत्यंत कठोर पदार्थ होता है। इनको क्या होता है, सिंटरित एल्युमिनियम ऑक्साइड व विभिन्न बोरान नाइट्र नाइट्रेट चूर्णों से बनाया जाता है। इन चूर्णों को भली भांति मिलाकर इन्हें लगभग 1700 डिग्री सेंटीग्रेड पर दाब पर हार्ड प्रेस्ड, ठीक है, या सेंट्रित किया जाता है। ये कार्बन से सस्ते होते हैं और इन्हें भी टूल टिप्स के रूप में ब्रेस्ड या क्लैम्पित करके जोड़ा जाता है। कहने का मतलब इनका यूज़ जो है टूल जो टूल में टिप के यूज़ में यूज़ होते हैं उसमें किया जाता है। 1200 डिग्री सेंटीग्रेड पर भी तप्त कठोरता बनाए रखते हैं। इसी तरह आपका जो डायमंड दे रखा है उसको भी एक बार आप लोग देख लीजिए। आपको पता है डायमंड क्या है, जो सबसे ज़्यादा कठोर पदार्थ होता है दुनिया का, ठीक है, विश्व का, इससे ज़्यादा कठोर कुछ भी नहीं होता है। ये कठोर पदार्थ है जिसका प्रयोग एक कठोर पदार्थ के कटिंग में होता है, ठीक है, जिन्हें अन्य पदार्थों में टूल द्वारा कटिंग करना संभव नहीं हो पाता है। ये ऐसे नरम पदार्थ पर हल्के कट लगाने के लिए भी प्रयोग किया जाता है, जहाँ एक्यूरेसी तथा सतह परिष्कृत यानी सतह फिनिश्ड चाहिए होता है, सरफेस फिनिश चाहिए होता है, आवश्यकता होती है एवं महत्वपूर्ण होती है। इसका उपयोग प्रायः जो आपके कठोर रबड़, कांच, प्लास्टिक तथा अन्य अपघर्षी पदार्थों को में कर्तन में होता है। आप लोगों ने देखा होगा जहाँ पर दोस्त कांच का काम होता है, वो लोग कांच को जो काटते हैं वो लोग किससे काटते हैं, वो लोग डायमंड की जो एक हल्की सी जो टिप होती है उसी से ग्लास को काटते हैं, ठीक है, तभी वो टूटता नहीं है। इतना आपको समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं दोस्त हम लोग यहाँ पर दे रखा study of commercial available cutting tool. इस पर दोस्त मैं पहले ही वीडियो बना चुका हूँ, study of commercial available cutting tool, तो मैं इसका लिंक जो है टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करा दूंगा, वहां से इसको आप लोग देख लीजिएगा, जिसका मैं बता चुका हूं, तो इसको मैं दोबारा रिपीट नहीं करूंगा क्योंकि वीडियो भी काफ़ी ज़्यादा लंबा हो जाएगा, ठीक है। और व्हाट्सअप ग्रुप से जुड़ जाइएगा, टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा, लिंक दोनों का डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दोस्त मिल जाएगा। वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ठीक है।
अब बात करते हैं यहाँ पर, देखिए जो अपघर्षण आरी है, कुल्हाड़ी है, ब्लेड है, ये सब मैं पहले ही बता चुका हूँ, तो इनको दे दूंगा मैं आपको। अब यहाँ पर दोस्त हम लोग बात करते हैं जो आपका सिंगल पॉइंट कटिंग टूल होता है, ठीक है, टूलों का classification, multi point cutting tool होता है, क्या होता है। देखिए सिंगल पॉइंट कटिंग टूल आपके वो टूल होते हैं जिनमें केवल कटिंग के लिए सिंगल एज का यूज़ किया जाता है, मतलब उनमें कटिंग के लिए एक ही एज होती है, वो आपके सिंगल पॉइंट कटिंग टूल कहलाते हैं। अब मल्टी पॉइंट कटिंग टूल आपके वो टूल होते हैं जिनमें एक से अधिक कटिंग एज होती है, वो आपके मल्टी पॉइंट कटिंग टूल कहलाते हैं। ठीक है, मैंने आपको ओवरव्यू में बता दिया, अब इसको पढ़ लीजिए। देखिए सिंगल पॉइंट कटिंग टूल में एक कटिंग एज होती है, इस कोर का थोड़ा सा भाग सिरा कर्तन कोर यानी इंड कटिंग एज पर तथा शेष बड़ा भाग पार्श्व कर्तन यानी साइड कटिंग एज पर बांटा होता है। और इसका पूरा डिटेल में दिया गया है। इसकी नोस पर अल्प त्रिज्या स्मॉल रेडियस की गोलाई बनी होती है। नोस को गोल बनाने से कटिंग एज की जो क्या होती है स्ट्रेंथ में वृद्धि हो जाती है। ठीक है, इसकी सैंक की अनुप्रस्थ काट सामान्यतः वर्गाकार होती है। आवश्यकता के अनुसार विशेष परिस्थितियों में इसे आयताकार व वृत्ताकार भी होता है। तो कहने का मतलब आपका देखिए यहाँ पर एक डायग्राम भी दे रखा है सिंगल पॉइंट कटिंग टूल का, बिल्कुल सिंपल सा। तो डायग्राम को देख लीजिए, ऐसा ही आपको बिल्कुल एग्जाम में बनाना है सिंगल पॉइंट कटिंग टूल। ये इसका बेस हो गया, ये इसकी सैंक है, ये इसकी नोज है ये वाली, ठीक है, और ये कटिंग एज है इसका, जहाँ से कटिंग करता है। ये वाला आपका इसका, इसका फेस है, ये इसकी फ्लैंक है। तो ये आपका सिंगल पॉइंट कटिंग टूल है दोस्त, ठीक है, इतना आपको समझ में आ गया। अब इसके बारे में इसका जो मेन पार्ट है सिंगल पॉइंट कटिंग टूल के वन बाई वन करके दे रखे हैं। एक चीज़ को जरूर याद रखिएगा, जो आपकी अप मिलिंग और डाउन मिलिंग है वो हंड्रेड परसेंट आपके बोर्ड एग्जाम में पूछी जाने वाली है, क्योंकि कई बार पाँच नंबर पर पूछी जा चुकी अप मिलिंग और डाउन मिलिंग क्या होता है। ठीक है, शायद इस वीडियो पर मैं आपको ना बता पाऊँ उसका आंसर, लेकिन जो अगर आप लोग बोलेंगे तो टॉप फाइव क्वेश्चन का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर मैं उसका बता दूंगा आपको। ठीक है, इस तरह सिंगल पॉइंट कटिंग टूल के इसके जो एंगल वगैरह है वो सब कुछ दे रखा है, तो यहाँ पर आप लोग देख लीजिएगा। अब बात करते हैं multiple multi point cutting tool क्या होता है। ऐसे कटिंग टूल जिसमें एक से अधिक कटिंग एज होती है, मल्टी पॉइंट कटिंग टूल कहते हैं। जैसे मैंने अभी आपको बताया मल्टी पॉइंट कटिंग टूल होते हैं आपका, जैसे ड्रिल हो गया, ब्रोच हो गया, रिमर हो गया और ग्राइंडिंग व्हील्स हो गए, ठीक है, मिलिंग कटर हो गया। अब बात करते हैं classification of multi point cutting tool, types of motion के, मोशन के आधार पर हम लोग बात करते हैं तो linear motion multi point cutting tool, rotary motion multi point cutting tool, और एक आते हैं linear and rotary motion multi point cutting tool. ठीक है, तो इसका हम लोग क्लासिफिकेशन कर रहे हैं। देखिए एक्सियल फेस रोटरी टूल, अच्छी पृष्ठ घूर्णी औजार ऐसा टूल है जो कर्तन के दौरान घूर्णी दिशा तो करते हैं, साथ ही अच्छी दिशा के पश्चात गति भी करते हैं। ठीक है, प्रमुख प्रकार के अच्छी पृष्ठ घूर्णी औजार निम्न है, जैसे आपका ट्विस्ट ड्रिल हो गया, काउंटर बोरिंग टूल हो गया, काउंटर सिंकिंग टूल हो गया, स्पॉट फेसिंग हो गया, ठीक है, कोल्ड ड्रिल हो गया, रिमर हो गया। अब बात करते हैं, देखिए यहाँ पर ट्विस्ट ड्रिल क्या होती है। आपसे ड्रिल बिट पूछ लेगा, ड्रिल बिट क्या होती है, इसका क्लासिफिकेशन बताइए, कितने प्रकार की होती है। ठीक है, तो बात करते हैं आपका जो ये दे रखा है ट्विस्ट ड्रिल क्या होती है। इनका ड्रिल की अक्ष में बना कोण सामान्यतः उनसठ डिग्री का होता है। इस कोण को कटिंग एंगल कहा जाता है। दोनों की ओर की कर्तन कोर के कोण जो आपके होते हैं लिप एंगल कहा जाता है। ठीक है, इस प्रकार लिप कोण का मान उनसठ प्लस उनसठ अर्थात 118 होता है। कर्तन कोण के पीछे की धातु क्या होती है, ग्राइंड करके कुछ टेपरित की जाती है। जो आपकी कटिंग इसकी जो इसकी सैंक होती है उसे क्या कहते हैं, थोड़ी सी टेपरिट बनाई जाती है। यह टेपर लगभग 12 अंश का होता है। ठीक है, इसे क्लियर एंगल कहते हैं। आपको इतना समझ में आ गया होगा। और जो इसका रैक एंगल होता है दोस्तों वो 127.5 का होता है। ये आपकी एक यहाँ पर ड्रिल बिट बनाए रखी है हमने, जो कि एग्जाम्पल के तौर पर डायग्राम दे रखा है। आप इससे अच्छा एग्जाम्पल डायग्राम बनाने की दोस्त कोशिश करिएगा। अब बात करते हैं आपका रिमर क्या होता है। देख लीजिए रिमर की बात करें अगर हम लोग, रिमर का यूज़ क्या होता है, जब भी हम आ, किसी जो आपका वर्क पीस है अगर उसमें वो सॉलिड रहता है, उसमें हम छेद करने के लिए हम लोग ड्रिल का यूज़ करते हैं और ड्रिल का यूज़ करते हैं, उसके बाद उसकी जो अंदर की सतह होती है, सरफेस होती है, उसको फिनिश करने के लिए हम लोग दोस्त रिमर का यूज़ करते हैं। इतना आपको समझ में आ गया होगा। देखिए रिमर के द्वारा ट्विस्ट ड्रिल द्वारा निर्मित छिद्र को अधिक एक्यूरेसी या फिनिश का बनाया जाता है। देखो जैसे मैंने अभी आपको बताया तीन एम एम व्यास पर चार नालियों से लेकर पचास एम एम व्यास पर सोलह नालियों तक हो सकती हैं। ठीक है, अब यहाँ पर दे रखा है रिमर के कुछ प्रकार दे रखे हैं। आपका स्ट्रेट फ्लूट रिमर हो गया, ठीक है, इसी तरह आपका स्पायरल फ्लूट रिमर हो गया, कार्बाइड रिमर हो गया, इस तरह आपके रिमर रिमर बहुत सारे दे रखे हैं। तो इनको आप लोग देखना चाहें तो एक बार देख लीजिएगा। एक बार ये ज़रूर देख लीजिएगा दोस्त, चिप छीलन की रचना, चिप फॉर्मेशन क्या होता है। ठीक है, छीलन निर्माण होने की मूल विधि क्या है, इन सबको एक बार आप लोग अपने मन से दोस्त पढ़ लीजिएगा। इसकी पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करा दूंगा, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दोस्त मिल जाएगा। ठीक है, अब बात करते हैं elements of a plane milling cutter. दोस्त इसकी बात हम पहले भी कर चुके हैं, लेकिन आपसे खाली क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है, elements of plane milling cutter के बारे में आपको बताना। तो मिलिंग कटर के जो एलिमेंट्स हैं वो आपको लिखने पड़ेंगे, इसका डायग्राम आपको बनाना पड़ेगा और वन बाय वन करके आपको इसको दोस्त बताना भी पड़ेगा।
दोस्त अब बात करते हैं नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन जो है आपका हंड्रेड परसेंट पाँच नंबर पे आने वाला है क्वेश्चन है जिग और फिक्चर चैप्टर से। क्या है, आपको जिग और फिक्चर में डिफरेंस बताना होगा, ठीक है। क्या होता है, देखिए जैसा मैंने आपको बताया जिग क्या होता है, जिग आपको वर्क पीस को होल्ड तो करता ही करता है, लोकेट भी करता है, साथ में जो आपका टूल होता है उसे भी गाइड करता है। देखिए यही लिखा होगा, पढ़ लेना। और जो आपका फिक्चर होता है वो क्या करता है, फिक्चर आपका क्या करता है, टूल को गाइड नहीं करता है, खाली यह वर्क पीस को होल्ड करता है। देखिए इसमें यही लिखा है, पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट आपका दे रखा है जिग का प्रयोग ड्रिलिंग, टेपिंग और रिमरिंग आदि कार्यों द्वारा किया जाता है, जबकि फिक्चर का प्रयोग मिलिंग, शेपिंग, प्लेनिंग और टर्निंग आदि ऑपरेशन करते समय जॉब को पकड़ने के लिए किया जाता है। इसमें टूल को गाइड करने के लिए किया जाता है, इसको पकड़ने के लिए किया जाता है। जो आपके जिग होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा हल्के होते हैं और जो आपके फिक्चर होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा भारी होते हैं। एक आप ये भी लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आप एक ये लिख सकते हैं जिग को एक स्थान से ले दूसरे स्थान तक ले जाया जा सकता है आसानी के साथ। फिक्चर जो होता है आपके बहुत ज़्यादा भारी होते हैं, इनको एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने में थोड़ी सी कठिनाई होती है। जिग का प्रयोग करते समय मार्किंग की आवश्यकता नहीं पड़ती है। फिक्चर का प्रयोग करते समय हमें क्या होता है, मार्किंग की आवश्यकता दोस्त पड़ती है। इसी तरह नेक्स्ट आपका दे रखा है यह भार में हल्के होते हैं। जैसा मैंने अभी आपको देखो बताया, जिग आपके क्या होते हैं, भार में हल्के होते हैं, इसलिए इन्हें मशीन एंड टेबल या हाथ में पकड़कर प्रयोग किया जा सकता है। और जो आपका फिक्चर है यह जिग की अपेक्षा में भारी होते हैं तथा इन्हें मशीन एंड टेबल पर क्लैंप करके ही प्रयोग किया जाता है। इन्हें प्रयोग करने के लिए अकुशल कारीगरों से काम चलाया जाता है। कहने का मतलब जो जिग है अगर इनका यूज़ कर रहे हैं, आपका कुशल जो आपका वर्कर है वो इतना एक्सपर्ट नहीं है तो भी काम चल जाएगा, बट जब हम फिक्चर का यूज़ करते हैं तो इसके लिए हमें कुशल कारीगरों की यूज़ की ही आवश्यकता पड़ती है। जिग का हस्तांतरण आसान होता है और फिक्चर का हस्तांतरण थोड़ा कठिन होता है। यही मतलब जिग को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाना एकदम सरल होता है, जबकि फिक्चर को ले जाना कठिन होता है, जैसा मैंने अभी आपको बता रखा था। चिप या स्कर्व, ठीक है, को हटाना कठिन होता है, चिप तथा सर्फ को हटाना आसान होता है। तो ये दोस्त आपके जिग और पिक्चर में डिफरेंस थे। दोस्त आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इसकी पीडीएफ और notes के लिए हमारा टेलीग्राम से जुड़ जाएगा, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर मिल जाएगा।